मेरे परिवार जनों, मन की बात के कई एपिसोर्स में हमने टूरिजम पर बात की है चीजों या स्थानों को साक्षा खुद देखना, समझना और कुछ पल उनको जीना एक अलग ही अनुहो देता है कोई समंदर का कितना ही वर्णन कर दे, लेकिर हम समंदर को देखे बिना उसकी विशालता महसूस नहीं कर सकते कोई हिमाले का कितना ही बखान कर दे, लेकिर हम हिमाले को देखे बिना उसकी सुन्दरता का आकलन नहीं कर सकते इसलिए ही मैं अक्सर आप सभी से यह आग्रह करता हूँ कि जब मौका मिले हमें अपने देश की ब्यूटी अपने देश की डाइवर्सिटी उसे जरूर देखने जाना चाहिए अक्सर हम एक और बात भी देखते हैं हम बेले ही दुनिया का कोना कोना चान ले लेकिन अपने ही शहर या राज की कई बहतरीन जगों और चीजों से अंजान होते हैं कई बार ऐसा होता है कि लोग अपने शहर के ही अतियासिक स्थलों के बारे में ज़्यादा नहीं जानते ऐसा ही कुछ दनपाल जी के साथ हुआ दनपाल जी बैंगलूरू के ट्रांसपोर्ट ऑफिस में ड्राइवर का काम करते थे करिब 17 साल पहले उन्हें साइड सींग विंग में जिम्मेदारी मिली थी इसे अब लोग बैंगलूरू दर्शिनी के नाम से जानते हैं दनपाल जी परियतकों को शहर के अलग-अलग परियतन सलो पर ले जाया करते थे ऐसी ही एक ट्रिप पर किसी टूरिस्ट ने उनसे पूछ लिया बैंगलूरू में टैंक को सेंकी टैंक क्यों कहा जाता है उन्हें भहत ही खराब लगा कि उन्हें इसका जवाब पता नहीं था ऐसे में उन्होंने खुद की जानकरी बढ़ाने पर फोकस किया अपनी विरासत को जानने के इस जुनून में उन्हें अनेक पत्थर और शिलालेख मिले इस काम में धनपाल जी का मन ऐसा रमा ऐसा रमा कि उन्होंने एपी ग्राफी यानि शिलालेखों से जुड़े विशे में डिप्लोमा भी कर लिया हाला कि अब वे रेटायर हो चुके हैं लेकिन बैंगलूरू के इतिहास खंगालने का उनका सावक अब भी बरकरार है